इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप फेसबुक की स्टोरी को आर्काइव किस तरह से कर सकते हो। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फेसबुक को ओपन करना है। फेसबुक को ओपन करने के बाद अब यहाँ पे आपको सिंपली अपनी स्टोरी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और कोई भी स्टोरी जो है डाल देनी है। अब गाइस आपको अपनी Facebook Story अच्छे से एडिट करने के बाद सिंपली पोस्ट कर देना है। फिर गाइस आपको जो है अपनी स्टोरी को पोस्ट होने तक के लिए रुक जाना है। सो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो कि मेरी जो Facebook Story है पोस्ट हो चुकी है। Facebook Story पोस्ट होने के बाद अब आपको यहाँ पे सिंपली अपनी स्टोरी को ओपन करना है और गाइस आपको जो है यहाँ पे इन थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है। थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा और गाइस यहाँ पे जो है आपको फोर्थ नंबर पे आर्काइव फ़ोटोज़ वाला ऑप्शन मिल जाएगा। आपको जो है सिंपली इस आर्काइव पे क्लिक कर देना है। आर्काइव पे क्लिक करने के बाद आपकी ये जो स्टोरी है वो आर्काइव हो जाएगी। सो गाइस वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके जाना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना।